कुछ डिपार्टमेंट हमेशा ऐसे होते हैं जहां एक इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हमेशा जाना चाहता है, जैसे पावर प्लांट की जॉब, ट्रांसमिशन लाइन में सबस्टेशन की जॉब, आपके रेलवे की जॉब। तो आज ये एक सुनहरा मौका uprvunl ने जेई की वैकेंसीज निकाल दी हैं। अभी कुछ टाइम पहले ही जेई का रिजल्ट आया था और फिर से दोबारा वैकेंसीज आई हैं। ये आपकी uprvunl की ऑफिशियल साइट है और आप लोग देख सकते हैं यहां पर ये NOTIFICATION जारी हो चुका है। आइए इस NOTIFICATION को देखने से पहले मैं आपको बता दूं कि आपकी जॉब बच्चे लगेगी कहां पर, ठीक है, आपकी जॉब बच्चे लगेगी कहां पर। ये देख सकते हैं आप लोग कि किस तरीके से चार सबस्टेशन, ये चार पावर स्टेशन हैं। एक अनपरा सोनभद्र का जो कि 2630 मेगावाट का है, एक ओबरा सोनभद्र का जो 1094 मेगावाट का है, एक परिचा झांसी में 1140 मेगावाट का है और एक हरदुआगंज अलीगढ़ 610 मेगावाट का पावर प्लांट है। ये कुल मिला के 5474 मेगावाट के पावर प्लांट बनते हैं और ये एक बहुत मतलब ड्रीम जॉब होती है किसी भी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर के लिए पावर प्लांट में जॉब लगाना। तो आइए NOTIFICATION में देखते हैं कि आ, क्या कहता है ये NOTIFICATION, डिटेल में देखते हैं। देखिए कुल मिला के अभियंता अभियंता की जॉब आई है, मतलब कि Junior_engineering की जेई के पोस्ट है। यांत्रिक विद्युत मतलब आपका यांत्रिक मैकेनिकल बच्चे, ठीक है, विद्युत इलेक्ट्रिकल की जॉब है, है ना। और इलेक्ट्रिकल एक electronics एंड कंट्रोल इंस्ट्रूमेंटेशन की, मतलब EI जिसे बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक्स इंस्ट्रूमेंटेशन, और इलेक्ट्रॉनिक्स मतलब बच्चे EC जिसको बोलते हैं, ये तीन ब्रांचेस की वैकेंसीज इनने निकाली हैं। हालांकि EI और EC को मिलाते हैं तो चार ब्रांच बन जाती हैं। आइए बात करते हैं मैकेनिकल की 33 वैकेंसी है, इलेक्ट्रिकल की 29 है, ठीक है। तो डिटेल में आ, बात करते हैं इलेक्ट्रिकल की वैकेंसीज की। 29 वैकेंसीज बच्चे ये इलेक्ट्रिकल की हैं, जिसमें कि जनरल के लिए टोटल वैकेंसीज 29 हैं, जनरल के लिए 16 हैं, ठीक है, ओबीसी के लिए 6 हैं, एससी के लिए 3 और एसटी के लिए 1 वैकेंसी है, और आपका पीडब्ल्यूडी के लिए 1, ईडब्ल्यूएस के लिए 3 और आपका भूतपूर्व सैनिक जो होते हैं, मतलब जिनका क्या कहते हैं जो रिटायर्ड होते हैं सैनिक से, उन लोगों के लिए एक वैकेंसी है और स्वतंत्र सेनानियों के लिए वैकेंसी नहीं है। खैर, तो कुल मिला के 29 वैकेंसीज यहां पर इलेक्ट्रिकल इंजीनियर की हैं। और क्या कहता है ये NOTIFICATION, आइए देखते हैं। कंप्यूटर साइंस के लिए भी बच्चे इधर वैकेंसीज हैं, 4 वैकेंसीज कंप्यूटर साइंस की हैं और EC की 16, बाकी हम लोगों ने बात करी थी कि आपके 33 वैकेंसीज मैकेनिकल की। अब देखते हैं यहां पर वेतन की बात करते हैं। देखिए बच्चे, ये आपका अभियंता अभियंता मतलब कि जेई की वैकेंसीज के लिए, हालांकि वैकेंसीज सहायक लेखाकार की भी हैं।
रासायनिक ग्रेड टू की भी है, लैब असिस्टेंट की भी है। तो मैं बात करता हूं जेई की, लगभग पैंतालीस हजार की सैलरी वहां से अलॉटेड है सेवेंथ पे कमीशन के हिसाब से, जिसमें आगे और डीए एचए वगैरह जो चीज लगती हैं, और ये वेतन कहीं लगभग जाता है पचास तक मोटा माटी पहुंचता है। क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशंस हैं, आइए देखते हैं इसमें कि क्या क्या एसेंशियल क्वालिफिकेशंस हैं। चलिए, तो अगर हम लोग बच्चे बात करें बंदे को क्या चाहिए, कैंडिडेट को क्या चाहिए कि भैया उसके हिंदी में मतलब टेंथ वगैरह में हिंदी हो हाई स्कूल में, तो ऑब्वियसली जो लोग यूपी क्षेत्र के हैं उनकी हिंदी रहती ही रहे, इसमें कोई दो राय नहीं है। आइए, तो मेजर जो क्वालिफिकेशन है वो जीरो से zero three year diploma student होने चाहिए, मतलब डिप्लोमा किया होना चाहिए तीन साल का, और किसी भी मतलब रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी से। और सबसे मेन चीज इसमें कुछ बच्चे ये सोचते हैं कि सर हम लोगों ने डिप्लोमा किया है पर वो दो साल का है, क्योंकि हम लोग कुछ बच्चे आईटीआई जो कर लेते हैं तो वो लोग लेटरल एंट्री में एडमिशन लेके दो साल का डिप्लोमा करते हैं। एक बात मैं आपको बता दूं कि वो भी वैलिड ही होता है, वो भी वैलिड ही होता है, याद रखिएगा। क्यों? क्योंकि वो आपकी उसमें जो अगर जिसने आईटीआई करी होती तो वो काउंट होके बच्चे ही आपका जीरो टू ईयर उसमें एलिजिबिलिटी होती है। तो जो लोग लेटरल एंट्री के रहे हैं वो बिल्कुल इस फॉर्म को भर सकते हैं और एलिजिबल हैं, ठीक है। डिस्टेंस लर्निंग वाले बच्चे एलिजिबल बिल्कुल भी नहीं होंगे, ये देखिए। और आपका एक और बात है कि डिप्लोमा आपका खत्म हो जाना चाहिए, मतलब अभी जो डेट है कब से कब तक फॉर्म भरा जाएगा, अगर तब तक आपका रिजल्ट आ चुका है, भले डिग्री आपके पास नहीं है, रिजल्ट आ चुका है, तो आप एप्लीकेबल है इस फॉर्म को भरने के लिए, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। बाकी की बात बच्चे इन्होंने लैब असिस्टेंट और केमिस्ट के ग्रेड पे की करी है, वो उससे हमें खास इतना मतलब नहीं है। बट हाँ, जेई की पोस्ट के लिए अठारह से चालीस वर्ष तक का जो है आपका एज का जो क्राइटेरिया है वो है। आगे हम लोग बात करते हैं, देखिए कितनी एज में छूट है। तो जो लोग क्या कहते हैं आपका ओबीसी से है, ये देखिए यहाँ पे साफ लिखा हुआ है पांच वर्ष की ओबीसी की छूट है, ठीक है ना। ओबीसी की, एससी एसटी की, सबकी पांच वर्ष छूट दी हुई है, मतलब कॉमन छूट है, ठीक है। तो आपका 40 प्लस पांच वर्ष की छूट के बाद 45 साल तक के भी अगर आप हैं तो भर सकते हैं। इन्होंने बोला है कि एप्लीकेशन जो है वो बच्चे कितने का है, जेई का, जेई का एप्लीकेशन है ग्यारह अस्सी, ठीक है। सेम इतना ही एई का था, अभी कुछ दिनों पहले यूपीपीसीएल एई ने निकाला है, इतना ही था। अब एक और बात कर लेते हैं, डेट्स की बात कर लेते हैं यहाँ पर ना, डेट्स की बात कर लेते हैं और बात कर लेते हैं कि क्या हमारा इसके अंदर पेपर का पैटर्न रहेगा। तो देखिए इन्होंने साफ इन्होंने मेंशन किया है यहाँ पर, वही जो हमेशा चला आ रहा है, एक डेढ़ सौ का टेक्निकल होगा और पच्चीस पचास नंबर का नॉन टेक होगा, पचास नंबर का नॉन टेक होगा, ठीक है ना। और सिलेबस सीधा डिप्लोमा का। अब आपको मैं बता दूं, इस बार जो 2021 का नया डिप्लोमा का सिलेबस था उसमें पीएलसी स्काडा तो पहले ही दो सौ, दो हज़ार बीस में इंक्लूड हो चुका था, पर 2021 में पीएलसी स्काडा के साथ साथ ऑटोकैड, मैटलैब, रिन्यूएबल एनर्जी तो पहले से ही चला आ रहा है। तो ये कुछ सब्जेक्ट है जो लीग से हटके हैं, बट काफी पूछे जाते हैं, पूछे जा रहे हैं और पूछे जाते हैं। आईएमईडी काफी पूछा गया यूपीपीसीएल में, आईएमआरआई वो काफी पूछा गया। तो जो बच्चे यूपी से हैं वो बेहतरीन तरीके से जानते हैं कि 2021 में ये सब्जेक्ट आ चुके हैं, इंक्लूड हो चुके हैं। पर ऑब्वियसली बात है, जो, जो 2021 में होगा स्टूडेंट वो तो इस फॉर्म को भर ही नहीं पाएगा। तो जो लोग बच्चे पहले कर चुके हैं इस बात को बहुत ध्यान से समझिए कि कई नए सब्जेक्ट्स इंक्लूड हुए थे। आप लोग अगर 2018 से पहले के पास आउट है तो आपने नहीं पढ़ा होगा ये। पीएलसी स्काडा हुआ है ना, और मैटलैब हुआ, ऑटोकैड हुआ, इस बार इंक्लूड कर दिया गया है बच्चे ये सब्जेक्ट्स। ऑटोकैड हुआ यहाँ पे, और आईएमईडी हुआ, आईएमआरआई हुआ, आईएमआरई एक्चुअली आईएमआरई हुआ। तो ये कुछ सब्जेक्ट हैं जो नए आपके जुड़े हैं, इनका ध्यान रखिएगा। डिप्लोमा का सिलेबस सीधा दे रखा है, 50 की जो नॉन टेक है उसका बायोफिकेशन इन्होंने बहुत अच्छे से दे रखा है। हिंदी आएगी बच्चे, ठीक है, हिंदी आएगी, जीके जीएस जो होता है, हालांकि इसमें देखा गया है करंट अफेयर भी वो लोग डाल देते हैं, और रीजनिंग आएगी आपका, ठीक है। तो ये सब 50 नंबर में इंक्लूडेड है। एक मार्क्स का क्वेश्चन होगा और 0.25 मार्क्स की बच्चे नेगेटिव मार्किंग होगी, ये बात ध्यान रखनी है। खैर इनका जो पैटर्न है वो बहुत टाइम से बदल भी नहीं रहा है, यही पैटर्न रहा भी है, ठीक है। तो ये जेई की पैटर्न की हम लोगों ने बात कर ली, बाकी की पोस्ट की पैटर्न की हम लोग बात नहीं करेंगे। और यहां पर आइए एक चीज मैं आपको दिखाता हूं, डेट की बात मैं कहता हूं आपको। देखिए आइए इस सेंटर को भी देख लेते हैं कि आपका परीक्षा स्थान क्या-क्या उन्होंने रखने की बात करी है। तो देखिए जो लोग मेरठ, गाजियाबाद, वाराणसी, कानपुर, प्रयागराज, लखनऊ, आगरा, बरेली, ठीक है, ग्रेटर नोएडा और नोएडा इत्यादि शहर, तो ये शहर उन्होंने अलॉट किए हैं सेंटर एग्जाम्स के लिए। अब देखिए इन्होंने यहाँ पर डेट लिखी है और उसमें एक गड़बड़ी कर दी है, ये इन्होंने गड़बड़ी करी है, ठीक है, ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। अब जाहिर सी बात है एकदम लास्ट टाइम पे नोटिफिकेशन निकालेंगे तो इन चीज़ों की गड़बड़ी तो होगी ही। इन्होंने कहा है कि साहब फॉर्म शुरू होंगे आपके 28 जनवरी से, ठीक है, 28 जनवरी से फॉर्म शुरू होंगे 2022 से, ठीक है, ये बात समझ में आती है। लास्ट डेट इन्होंने बोली है 27 फरवरी होगी, ठीक है, ये भी बात समझ में आती है।
और इन्होंने कहा ऑनलाइन फीस को जो जमा करना है उसकी लास्ट डेट होगी 29 फेब। <laughs> अब 29 फेब तो है ही नहीं है 2022 में, 2022 तो 28 फेब तक की है। तो क्या होता है कि जब भाई चुनाव आने वाला है और सरकार का प्रेशर होता है और जल्दी जल्दी NOTIFICATION निकालना पड़ता है, तो ये एक कतई जोक वाली कंडीशन यहाँ हो गई है। और ठीक है, हो जाता है, खैर हम लोग खुश है कि वैकेंसी आई हुई है, ठीक है। तो बच्चे सीधा सा ये नॉर्मलाइजेशन का फॉर्मूला आज तक किसी को समझ नहीं आया, बट हाँ एक बात जो कंक्लूजन रहती है वो यही कि नॉर्मलाइजेशन में आपके नंबर ज्यादा से ज्यादा गेन तभी करेंगे जब आप नेगेटिव मार्किंग कम करके आएंगे। तो फोकस ऑन that कि आप सही ज्यादा करें, तुक्के कम मारें, ठीक है। खैर तो यहां पर बच्चे ये, अ, वैकेंसीज आ चुकी हैं। आप सभी लोग बच्चे कमेंट बॉक्स में जो टेलीग्राम लिंक है Genique का वो जोड़ लीजिए खुद को उससे, और वहां पर से आपको बहुत हेल्प मिलने वाली है इस uprvunl के सेशन के लिए। याद रखिएगा बहुत बहुत तगड़ी प्रिपरेशन हम लोग शुरू करने वाले हैं, चाहे आप एई बैकग्राउंड से हो, यूपीपीसीएल एई के लिए तैयार कर रहे हो या जेई के लिए uprvunl, तो, आ, जुड़ जाइए। Genique सेशन लेके आने वाला है तगड़े, आपके, आपके कोई सेशन छूटे ना, कोई इंफॉर्मेशन छूटे ना, तो ये आपको टेलीग्राम लिंक पर मिलता रहेगा। तो बाय बाय बच्चों, और उम्मीद करता हूं तैयारी आप लोग अभी से शुरू कर देंगे। बहुत ज़्यादा एक बात बता दूं, टाइम नहीं लेंगे ये लोग ज्वाइनिंग कराने के लिए। क्यों? इसीलिए क्योंकि भाई चुनाव है, उन्हें ज्वाइनिंग दिखानी है और उसी के दम पे ये वोट लेंगे। तो मुलाकात करते हैं जल्दी से सेशन में। शेयर कर दीजिएगा आपके दोस्तों को, फ्रेंड को पता चल जाए जल्दी, है ना, क्योंकि वैकेंसीज जो है ना ये वो बहुत इंपॉर्टेंट है और इस समय यूपी की कोई भी वैकेंसीज में आप ढील मत करिए, सिलेक्शन लेना है इस बार क्योंकि लास्ट टाइम चल रहा है। बाय बच्चों।